हमारा Mathematical modelling चल रहा था एम टी फोर्टीन मैथ इग्नू का। उसके ऊपर आज हम नया यूनिट स्टार्ट कर रहे हैं, यूनिट नंबर सिक्स, जिसका नाम है Air Pollution. आज से पहले हमने यूनिट वन, टू, थ्री, फाइव और ट्वेल्व ये हमने कंप्लीट कर लिए, पाँच यूनिट अभी तक का ये कवर कर लिया हमने। आज हमारा नया जुड़ रहा है इसमें यूनिट नंबर सिक्स, आज हम ये कवर करेंगे, ठीक है। इसमें एक ही लेक्चर लेंगे, तीन टॉपिक लेंगे, तीनों के ऊपर एक एक न्यूमेरिकल करेंगे, that's all. और तीनों ही क्वेश्चन इस यूनिट से आए हुए हैं, बाकी कोई भी क्वेश्चन आज तक यूनिट से पूछा नहीं गया है पिछले टेन ईयर में। तो सबसे पहले हमारा क्या टॉपिक रहेगा, Carson's and Moses formula. इसका नाम है Carson and Moses formula, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 2014, 17, 18 और 19 में पूछा गया है। उसके बाद Holland formula 2017 में पूछा हुआ है, कॉन्केव फॉर्मूला 2016 में हमसे पूछा हुआ है। तो ये तीन क्वेश्चन यहाँ से अराइज हुए हैं, तीनों के ऊपर एक एक न्यूमेरिकल, बस आपकी बुक में भी खाली इनका फॉर्मूला दे रखा है और इनके न्यूमेरिकल दे रखे हैं, ठीक है। तो आज मिला के हमारी टोटल सिक्स यूनिट कंप्लीट हो जाएगी यहाँ से, ठीक है। तो स्टार्ट करते बिना किसी देरी के। अब ये हमारा है सबसे पहले Carson and Moses formula. तो इसका स्टूडेंट्स फॉर्मूला क्या होता है, del H is equal to minus zero point zero two nine V S D multiply में डी अपॉन में U plus two point six two Q H की पावर हाफ अपॉन you. अब देखो डेल एच क्या रहता है हमारा, plume rise in metre, plume rise in metre, और वी एस क्या रहता है, stack exit velocity in metre per second. अब ये यूनिट पक्का याद रखना किसमें दे रखा है, मीटर पर सेकंड में होना चाहिए हमारा ये, ठीक है। यू क्या है, wind speed in metre per second, wind की स्पीड है मीटर पर सेकंड में। डी क्या है, डायमीटर इन मीटर, ठीक है। क्यू एच क्या है, हीट एमिनेशन रेट दे रखा है हमारा, और म्यू मैंने बता ही दिया था क्या है हमारी wind speed in metre per second student. तो ये दिया रहेगी हमें सारी वैल्यू हमें फॉर्मूले में पुट करेंगे और आंसर फाइंड करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो अभी पुट करते हैं, सभी क्वेश्चंस ले लेते हैं। क्या है, heat emanation rate associated with, देखो आराम आराम से पढ़ेंगे। हीट क्या क्या की दिया, क्या है क्वेश्चन पढ़ो अच्छी तरह एक बार हमारा। Heat emanation associated with a gas, stuck gas is अड़तालीस सौ किलो जूल पर सेकेंड। देखो हीट एमिनेशन रेट दे रखा है, हीट एमिनेशन रेट मैंने क्या बताया था, हीट एमिनेशन रेट क्या है हमारा, देखो क्यू एच दे रखा है हमारा, क्यू एच की वैल्यू कितनी दे रखी है, देखो सॉल्यूशन भी मैं सेम टाइम सेम करता जा रहा हूँ। क्यू एच की वैल्यू कितनी दे रखी है, four eight zero zero kilo joule per second, and ये दे रखी है and the wind and gas stuck speed, wind की और स्टक गैस की स्पीड दे रखी है five and fifteen metre per second, metre per second में दे रखी है, मीटर पर सेकंड में होनी चाहिए हमारे पास। विंड और स्टक गैस की देखो अभी विंड और स्टक गैस, विंड की स्पीड दे रखी है, उसको हम किससे डिनोट करते हैं, यू से। तो यू की वैल्यू यहां से हमें कितनी दे रखी है, फाइव। अब देखो स्टक गैस की, स्टक गैस कौन सी थी, ये थी हमारी, तो मतलब वी एस की वैल्यू V S की वैल्यू वी एस की वैल्यू कितने दे रखी है? 15 मीटर पर सेकंड। हमारे दोनों में की यूनिट क्या होनी चाहिए थी? मीटर पर सेकंड में। मीटर पर सेकंड में हमारे दोनों वैल्यू आ गई है, ठीक है, दे रखी है respectively. And the inside stack diameter in top is two metre, stack diameter तो हमारा जो डी देखो, हमारा डी क्या था? स्टक डायमीटर इन मीटर, ये डायमीटर तो इसको हम किसे डिनोट करते हैं? डी। तो हमारा डी कितना हो गया? टू मीटर। ये भी हमारा किसमें होना चाहिए था? मीटर में, और मीटर में हमें क्वेश्चन में गिवन है, अगर नहीं है तो उसको हमें उस चीज में कन्वर्ट करना है, ठीक है। Estimate the plumb rise by the mean of Moses and किसमें? Carson's formula में हमें इसको अप्लाई करके इसका आंसर निकालना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला हमारा यही है। अभी हमें फॉर्मूला याद होना चाहिए सिंपल सा, ठीक है। अब ये फॉर्मूला सेम हम मैं इधर लिख लेता हूं और इसको हम निकालते हैं। तो स्टूडेंट फॉर्मूला क्या है? Del H is equal to minus zero point zero two nine V S D upon U plus two point six two Q H की power one by two upon U, ठीक है। सारी वैल्यू दे रखी है, minus zero point zero two nine, V की एस की वैल्यू कितनी है हमारी फिफ्टीन, डी की वैल्यू कितनी है टू, यू की वैल्यू कितनी है five plus two point six two, Q H की वैल्यू कितनी है अड़तालीस सौ की power one by two upon U, U की वैल्यू कितनी है फाइव। इसको स्टूडेंट सोल्व कर लो तुम लोग, इसको हम सोल्व कर लेंगे, जैसे सोल्व तो आपको खुद करना है, मेरा इसमें कोई वो नहीं है। तो इसका आंसर आएगा thirty six point two metre, ठीक है। डेल एच की कितनी आएगा sixty thirty six point two metre. अगर यूनिट नहीं लगाओगे तो हाफ नंबर इधर से काट देगा आपका, ठीक है। तो ये था इसका, इसके ऊपर बेसिक क्वेश्चन। अब अगला है Holland formula, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपकी बुक में बहुत ही डिफिकल्ट तरीके से दिया हुआ है इसको। इसका भी हमारा सेम फॉर्मूला है, डेल एच से डिनोट करते हैं is equal to V S multiply में D upon U, bracket close started 1.5 plus 2.68 ten S to power minus three P D bracket शुरू T S minus T A upon T S. अब वी एस तो मैं same stack exit velocity in metre per second रहेगा हमारा, D stack diameter in metre last question में भी था हमारा, U wind speed in metre per second ये भी था हमारा, पी पी क्या है स्टूडेंट्स ये देखो, पी क्या है हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर इन मिलीबार, किसमें है एटमॉस्फेरिक प्रेशर इन मिलीबार में होना चाहिए हमारा, ठीक है। अब देखो उसके बाद डी तो हमारा डायमीटर हो ही गया था, मैंने पहले बताया था। टी एस क्या है हमारा, टी एस क्या है stack gas temperature is a stable exist in degree kelvin, किसमें होना चाहिए कैल्विन में होना चाहिए। और टी ए क्या है हमारा atmospheric air temperature at stack height at degree kelvin, atmospheric air का है हमारा हाइट का, ठीक है। अब ये दो तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या तो ये इस तरीके से पूछा सकता है और दूसरा इसका दूसरा फॉर्मूला है del H is equal to V S multiply में डी अपॉन में you, bracket शुरू 1.5 मल्टीप्लाई 0.0096 Q H upon V S multiply में डी ये हमारा ऐसे एक ये फॉर्मूला भी हो सकता है हमारा इसका। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पे। इसको आपको अच्छी तरह करना होगा, ठीक है? और इसके बेसिस तीन चार क्वेश्चंस भी हमारे बार बार एग्ज़ाम में आए हुए थे स्टूडेंट्स, ठीक है? स्टूडेंट्स की मल्टीप्लाई का साइन नहीं है, ये प्लस का साइन आएगा यहाँ पे, ठीक है? तो ये क्वेश्चन बार बार पूछा हुआ है हमारा। तो हमारा आपकी बुक में क्या है कि ओनली ये फॉर्मूला दे रखा है, और जब उन्होंने पीछे जो क्वेश्चन का आंसर पूछा हुआ था उसमें ये यूज़ कर दिया, तो ये गलत है, ये देना चाहिए था बुक में, लेकिन दे नहीं रखा। तो ठीक है, अभी एग्ज़ाम में क्वेश्चन किस प्रकार का पूछा गया है इसके उसके ऊपर बात कर लेते हैं। अगला देखो क्वेश्चन दे रखा है heat emission rate associated with stuck gas. हमारा हीट एमिनेशन मतलब किसकी वैल्यू दे रखी है, सॉल्यूशन पे चलते सेम टाइम। क्यू एच की वैल्यू दे रखी है हमारी 5000 किलो जूल सेकेंड, ठीक है। And wind and stuck gas speed are six and ten metre per second. अब देखो सेम वैल्यू हमारी क्या क्या रहेगी, जो लास्ट क्वेश्चन में दिए थे विंड की, देखो हमें हमारा विंड we क्या है, देखो यू क्या है, विंड स्पीड, तो यू की वैल्यू कितनी दे रखी है हमारी six metre per second, metre per second में होना चाहिए। दूसरा स्टक गैस वी एस की वैल्यू दे रखी है 18 मीटर पर सेकंड दे रखी है हमारी ये भी, ठीक है। अब उसके बाद देखो respectively and inside diameter D, D दे रखा है हमारा three metre per second. Estimate the plume rise mean by the Holland formula. Students Holland formula से इसका पूछा हुआ है स्टूडेंट्स, तो Holland_Formula में भी हमारा क्या एच दे रखा है, यू दे रखा है, वी एस दे रखा है, डी दे रखा है, चार चीज दे रखी है। और इसमें हमारा टी एस और माइनस टी ए भी चाहिए, तो हम ये फॉर्मूला तो यूज नहीं करेंगे क्योंकि हमारे पास ना तो टी ए है ना टी एस है ना पी की वैल्यू है। और नीचे वाला फॉर्मूला देखो, इसमें वी एस की वैल्यू भी है, डी की वैल्यू प्रेजेंट है, यू की वैल्यू भी, क्यू एच की वैल्यू भी, तो सारी वैल्यू हमारे पास प्रेजेंट है, हम इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे नीचे वाले में, ठीक है। तो इसको फॉर्मूले को यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। और इसको हम यहाँ, इसको हम देखो इसमें सारी चीजें हम पुट कर देते हैं। देखो क्या अगर वी एस की वैल्यू कितनी है हमारी यहाँ पे 18 मल्टीप्लाई में डी की वैल्यू कितनी है 3 अपॉन you की वैल्यू कितनी है 6, 1.5 प्लस का साइन, ये ध्यान रखना ये प्लस का साइन है, 0.0096 क्यू एच की वैल्यू कितनी है 5000 अपॉन में वी एस की वैल्यू कितनी है 18 मल्टीप्लाई डी की वैल्यू कितनी है 3, ब्रैकेट क्लोज। स्टूडेंट्स इसको सोल्व कर लेना, ये हमारा इसका क्या आ जाएगा आंसर स्टूडेंट्स यहाँ से, ठीक है। ये सिक्स थ्री से नाइन कैंसिल भी हो जाएगा इधर से, और इसको सोल्व कर लेना, ये हमारा इसका क्या हो जाएगा आंसर स्टूडेंट्स। तो ये आपका 2017 में क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। अभी एग्जाम में क्या आ सकता है, जो 5000 है इसकी जगह 3000 दे सकता है, डायमीटर की 3 की जगह 2 दे सकता है, 6 की जगह 5 दे सकता है, 18 की जगह 20, ऐसे कुछ चेंजेस तो क्वेश्चन में आएँगे, उनके लिए मेरा कोई वो नहीं है। अब लास्ट हमारा कनकेव फॉर्मूला, इसके ऊपर भी एक बार क्वेश्चन आया 2016 में हमारा, ठीक है। तो कनकेव फॉर्मूला हमारा क्या होता है, del H is equal to four point seven one Q H की power 0.444 upon U की पावर 0.694 ये हमारा कनकेव का फॉर्मूला है। तो क्वेश्चन क्या आया हुआ था? Heat emanation rate associated with stuck gas. Heat emanation मतलब क्या एच की वैल्यू दे दी हमें? 5000 kilo joule per second. And wind speed, wind speed मतलब यू की वैल्यू दे दी हमें 5 मीटर पर सेकेंड, हमारी मीटर में ही होनी चाहिए। Estimate the plumb rise means of concave formula. Students आपके पास फॉर्मूला है 4.71, क्या एच की वैल्यू कितनी है? 5000 की पावर 0.444 अपॉन यू की वैल्यू कितनी है? 5 की पावर 0.694। तो ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स हमारा इसका आंसर स्टूडेंट्स। तो ये तीन क्वेश्चन थे स्टूडेंट्स जो बार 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 पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। सबसे ज्यादा ये Holland formula प्रॉब्लम कर रहा था आपकी बुक में, ऐसा ये दिया हुआ नहीं था, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट था हमारा। और इसके ऊपर चार बार क्वेश्चन हमारे Moses and Carson formula पे पूछे जा चुके हैं। तो ये आज का लेक्चर था और ये यूनिट मेरी तरफ से खत्म हो चुकी है। ये तीन क्वेश्चन आज तक आए हुए थे और तो ये मैंने करा दिया है, ठीक है। अब नेक्स्ट यूनिट में बहुत जल्दी स्टार्ट करूंगा। Thank you. Video अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।